भूटान के प्रधानमंत्री ने नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से की मुलाकात। दोनों देशों ने राजनयिक संबंधों की स्थापना के स्वर्ण जयंती वर्ष में आपसी संबंधों को नई ऊंचाई देने के लिए किया विचार विमर्श। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रदेश में लगाए जाएँगे 9 करोड़ पौधे। बाराबंकी में वन महोत्सव के दौरान लोगों को पर्यावरण संरक्षण के लिए आगे आने का किया आह्वान। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने किसान की आय दोगुनी करने के लिए सरकार द्वारा व्यक्त किए गए दृढ़ संकल्प की सराहना की। कहा, केंद्र सरकार के फैसले से किसानों की स्थिति होगी मजबूत। गुणवत्तापरक छायांकन, विश्वसनीयता और तथ्यात्मक समाचारों पर दिया जाएगा जोर। दूरदर्शन समाचार द्वारा आयोजित की गई कार्यशाला जनता के लिए चलाए जा रहे कार्यक्रमों को प्रमुखता से दिखाने का निर्णय। नमस्कार, मैं हूँ समरीन सिद्दीकी और अब समाचार विस्तार से। भारत दौरे पर आए भूटान के प्रधानमंत्री शेरिंग तोबगे ने आज नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। बाद में भूटान के प्रधानमंत्री का राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से भी मिलने का कार्यक्रम है। इससे पहले कल भूटान के प्रधानमंत्री ने विदेश मंत्री सुषमा स्वराज से मुलाकात की थी। एक ट्वीट संदेश में विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने बताया कि दोनों देशों ने राजनयिक संबंधों के स्थापना के स्वर्ण जयंती वर्ष में आपसी संबंधों को नई ऊंचाइयों तक लेकर जाने के बारे में विचार विमर्श किया। उन्होंने दोनों देशों के बीच संबंधों को असाधारण और समय पर खरे उतरे हुए और स्थायी बताया। जम्मू कश्मीर की दो दिन यात्रा पर गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने कल श्रीनगर में एक उच्च स्तरीय बैठक में सुरक्षा स्थिति की समीक्षा की। गृहमंत्री ने विभिन्न बैठकों में कानून व्यवस्था, अमरनाथ यात्रा और राज्य में विकास कार्यों की स्थिति का जायजा भी लिया। गृहमंत्री खराब मौसम के कारण पवित्र अमरनाथ गुफा के दर्शन नहीं कर पाए।
राज्यपाल शासन लगने के बाद पहली बार जम्मू कश्मीर के दौरे पर पहुँचे गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने गुरुवार को राज्य के सुरक्षा हालात का जायजा लिया। गृह मंत्री ने उच्च स्तरीय बैठक में राज्य के विभिन्न विकास परियोजनाओं, सुरक्षा एवं कानून की समीक्षा की। बैठक में राज्यपाल एन एन बोहरा, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल के साथ ही प्रशासन एवं पुलिस के शीर्ष अधिकारी मौजूद थे। सुरक्षा स्थिति की समीक्षा के बाद गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि राज्य में शांति एवं स्थिरता एक ईमानदार, प्रभावी और कुशल प्रशासन से लाई जा सकती है। गृह मंत्री की ओर से जारी बयान में कहा गया, एक विकसित और समृद्ध जम्मू कश्मीर का सपना तब साकार होगा जब राज्य में शांति एवं सामान्य स्थिति होगी। राज्य में एक ईमानदार, प्रभावी एवं कुशल प्रशासन के ज़रिए ही शांति स्थिरता लाना हमारा दृढ़ संकल्प है। राज्य के लिए आगे के रास्ते की चर्चा करते हुए गृह मंत्री ने कहा कि विकास और सुशासन जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए सपना रहा है और केंद्र सरकार व्यवस्था में जवाबदेही और पारदर्शिता लाने के लिए सभी संभव उपाय करने के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने कहा कि सुशासन और विकास पर नवीनीकृत ज़ोर के साथ केंद्र राज्य के लोगों के बीच नई आकांक्षाओं और आशा का संचार करना चाहती है। समस्याओं का हल लोगों के सशक्तिकरण और स्थानीय स्वशासन वाली संस्थाओं को मजबूती प्रदान करने में निहित है। गौरतलब है कि हाल में ही पीएम मोदी ने एक इंटरव्यू में कहा कि सुशासन, विकास और जवाबदेही के ज़रिए ही राज्य में शांति व्यवस्था बहाल हो सकती है। बुधवार शाम श्रीनगर पहुँचे राजनाथ सिंह ने राज्यपाल से मुलाकात कर सुरक्षा हालात व अमरनाथ यात्रा का जायजा लिया। इस दौरान गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने राज्य की आंतरिक और बाहरी सुरक्षा के साथ साथ राज्यपाल शासन लागू होने के बाद राज्य में पैदा हालात, स्थानीय युवाओं को सकारात्मक कार्यों में प्रोत्साहित करने और विकास योजनाओं से जुड़े कई मुद्दों पर चर्चा भी की। गौरतलब है कि पिछले 19 जून को बीजेपी ने महबूबा मुफ्ती सरकार से समर्थन वापस ले लिया था, जिसके बाद राज्य सरकार गिर गई थी। केंद्र की सिफारिश पर राष्ट्रपति ने राज्य में राज्यपाल शासन लागू कर दिया था। भाजपा ने समर्थन वापसी के लिए व्यापक राष्ट्रीय हित और राज्य में बढ़े आतंकवाद व अलगाववाद को जिम्मेदार ठहराया था। ऐसे में गृह मंत्री का ये दौरा आतंकवाद के खिलाफ चलाए जा रहे सुरक्षा अभियानों और विकास के कामों में तेज़ी लाने में मददगार होगा।
और उत्तर प्रदेश सरकार ने तीसरी बार प्रदेश में 15 जुलाई से पॉलिथीन और प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। बाराबंकी में वृक्षारोपण कार्यक्रम समारोह के दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसकी घोषणा करते हुए कहा कि प्रदेश में 15 जुलाई से पॉलिथीन और प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। श्री योगी ने पर्यावरण को बचाने के लिए सबसे सहयोग की अपील करते हुए कहा कि पंद्रह जुलाई के बाद पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने वाले प्लास्टिक से बनी सामग्री एवं सामान के उपयोग की अनुमति नहीं दी जाएगी। उन्होंने कहा कि अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए मिलकर काम करने की ज़रूरत है।
वन विभाग द्वारा गंगा हरितिमा अभियान के अंतर्गत जो आपकी तालियों का साथ मिलता रहे तो शायद एक नई ऊर्जा का संचार होगा और इन विजेताओं को नई प्रेरणा भी मिलेगी। श्री दीक्षा शर्मा।
और वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रदेश में 9 करोड़ पौधे लगाए जाएँगे। श्री योगी ने बाराबंकी के रामनगर क्षेत्र में लोधेश्वर महादेव मंदिर में आयोजित वन महोत्सव में कहा कि इन पौधों के लगने से ज़मीन में नमी बनी रहेगी। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि हमने जाति और धर्म के भेदभाव को भुलाकर कई लाख लोगों को आवास, बिजली और रसोई गैस कनेक्शन दिए हैं। उन्होंने कहा कि पिछली सरकार ने पाँच वर्षों में तिरसठ हज़ार पौधे लगाए थे, जबकि हमने आठ लाख पचास हज़ार पौधे लगाए हैं। हमारी सरकार ने पर्यटन को बढ़ाने के लिए बनारस, मथुरा, अयोध्या सहित अन्य धार्मिक स्थानों का विकास किया है। साथ ही सड़कों का जाल बिछाया है तथा नदियों की सफ़ाई भी की है।
पूरे प्रदेश के अंदर व्यापक पैमाने पर वृक्षारोपण का एक कार्यक्रम अपने हाथों में लेकर हमारा संकल्प होना चाहिए कि 15 अगस्त के दिन उत्तर प्रदेश के अंदर 9 करोड़ वृक्षारोपण एक साथ पूरे प्रदेश के अंदर हो। इसके लिए मैं आह्वान करूँगा कि वन विभाग के साथ सभी विभाग मिलकर के इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए अपना योगदान दें। एक बड़ा बड़ा कार्यक्रम होगा और वृक्ष भी एक औपचारिक मात्र नहीं होने चाहिए। अक्सर होता है जब वृक्ष लगाने की बात आती है तो यूकेलिप्टस लगा करके या पॉपुलर लगा करके लोग उसको तीसरी कर लेते हैं। पॉपुलर और यूकेलिप्टस किसी को अपने खेत में लगाने हो, अपने व्यवसाय के लिए वो लगाएँ। उन वृक्षों को हम लगाएँगे जिनके अंदर औषधीय गुण हो या फिर जिनकी एक व्यापक पैमाने पर धार्मिक महत्व भी हो। ऐसे 9 करोड़ वृक्ष हम पूरे प्रदेश के अंदर स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर लगा सकें, इसके लिए वन विभाग का मैं आह्वान करूँगा अभी से वे अपनी कार्य योजना तैयार कर लें और 15 अगस्त के दिन एक साथ पूरे प्रदेश के अंदर इस अभियान को सफलतापूर्वक संपन्न करने के लिए हम लोगों को एक साथ लगना है।
विराम के बाद समाचारों में आपका फिर से स्वागत है और कुशीनगर में सीबीआई की टीम ने गुरुवार देर शाम एफसीआई के दो अधिकारियों को गिरफ्तार किया है। ऐरोली थाना के ग्राम असना निवासी सुबोध कुमार का कप्तानगंज थाने के बोदरवार बाजार में राइस मिल है। काफी समय से भारतीय खाद्य निगम के दो अधिकारी उनसे उनके राइस मिल के चावल को गुणवत्ता युक्त बताने के नाम पर रुपए लेते आ रहे थे। लगातार हो रही घूसखोरी को लेकर परेशान हो चुके सुबोध ने इस भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाने का मन बनाया। सुबोध ने बीते 2 जुलाई को लखनऊ जाकर सीबीआई के एसपी से मिले और लिखित शिकायत की। पीड़ित की शिकायत के बाद सीबीआई की एंटी करप्शन की 10 सदस्यीय टीम संदीप कुमार पांडे के नेतृत्व में पडरौना पहुँची और उन्होंने जैसे ही घूस की रकम को हाथ में लिया, पहले से मौजूद सीबीआई की एंटी करप्शन टीम ने उन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया। फिलहाल पुलिस दोनों अधिकारियों को लेकर लखनऊ रवाना हो गई है, जहाँ उन्हें सीबीआई की कोर्ट में पेश किया जाएगा। और वहीं उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने किसान की आय को दोगुनी करने के लिए सरकार द्वारा व्यक्त किए गए दृढ़ संकल्प की सराहना की है। साथ ही खरीफ फसलों की न्यूनतम समर्थन मूल्य में भी की गई उल्लेखनीय वृद्धि के लिए भारत सरकार की प्रशंसा भी की है। पोर्ट ब्लेयर में एक संवाददाता सत्र को संबोधित करते हुए कहा कि ये कदम किसानों की आय बढ़ाने के लिए काफी मददगार साबित होंगे।
प्रधानमंत्री खेती को कैसा लाभदायक बनाना उसके बारे में बोल रहे और केवल बोलना नहीं, उसको लाभदायक बनाने के लिए कई कदम सरकार ने उठाया। गवर्नमेंट ने खरीफ सीजन का क्रॉप्स के लिए पहली बार आप लोगों ने अभी पूरा अखबार पढ़ा नहीं होगा, MSP for paddy has been increased by rupees 200 at one go per quintal. ये मेजर्स जो है सरकार ने कल 14 क्रॉप्स के लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस बढ़ाया और घोषित किया है। यह अच्छा कदम है, एक स्वागतनीय कदम है। I feel happy but at the same time much more needed to be done in order to make agriculture sustainable and viable.
विराम के बाद समाचारों में आपका फिर से स्वागत है और बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की तरफ। लखनऊ DD UP न्यूज में आज प्रदेश के स्टिंगरों व पीटीसी की कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस कार्यशाला का उद्देश्य स्टिंगरों द्वारा भेजी जाने वाली स्टोरी की गुणवत्ता, विषय वस्तु को बेहतर करना है। निदेशक समाचार के ए सागर के निर्देशन में इस कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें उप निदेशक समाचार यास्मीन फारूकी समेत सभी अधिकारी उपस्थित थे। इस अवसर पर उप निदेशक सुधीर सिंह ने दूरदर्शन न्यूज दिल्ली के द्वारा दिए गए दिशा निर्देश व विषय वस्तु की जानकारी दी। कार्यशाला में कैमरा सेक्शन के प्रमुख आदर्श कुमार गर्ग और अभियांत्रिक सेक्शन के प्रमुख के के गुप्ता ने स्टिंगरों को गुणवत्तापरक स्टोरी कैसे बनाई जाए उस पर प्रकाश डाला। दो चरणों में होने वाली इस कार्यशाला में प्रदेश भर के DD UP न्यूज के स्टिंगर भाग ले रहे हैं। डॉक्टर सागर ने इस अवसर पर जनपद के आए स्टिंगरों को संबोधित करते हुए कहा कि स्क्रिप्ट, विजुअल, बाइट और विषय वस्तु सभी पर ध्यान देना होगा, जिससे अधिक से अधिक दर्शक गुणवत्ता परक समाचारों को देख सकें।
ये वर्कशॉप कराने का मूल मकसद ये है कि जो हमारा जो आउटपुट है, जो हम स्ट्रिंगर्स फील्ड में इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं, स्टोरीज पिकअप करते हैं और उसे फीड करते हैं, उसमें किसी तरह की दक्षता लाए हम। आजकल कंपटीशन का ज़माना है, यदि यदि आपका वीडियो आउटपुट ठीक नहीं है, यदि आपका ऑडियो आउटपुट ठीक नहीं है, यदि आपका स्क्रीन प्रेजेंस ठीक नहीं है, यदि आपके एंकर्स ठीक से एंकरिंग नहीं कर पाते हैं, तो immediately the viewer will move from one channel to the other channel. और चूंकि ये कंपटीशन का ज़माना है एंड चूंकि the Prasar Bharati Bharati thinks कि हमें रेवेन्यू जनरेट करना भी एक हमारा बहुत इंपॉर्टेंट एंगल है, we have to look at that part of it also. हमारे श्रोता हमसे तभी जुड़ पाएंगे जब हम क्वालिटी कंटेंट दे पाएंगे, जब हम क्वालिटी स्टोरीज दे पाएंगे, जब हम स्टोरीज ऐसी दे पाएंगे जो थोड़ा हटकर होंगी। हम अमूमन देखते हैं कि यदि हमने हमने एक मैसेज दे दिया लोगों को कि हम फ्लैगशिप प्रोग्राम्स पे करना चाह रहे हैं, तो बस फ्लैगशिप प्रोग्राम्स के अलावा आपको कोई और स्टोरी मिलेगी ही नहीं। यदि हम हमारा बुलेटिन 20 20 मिनट का बुलेटिन, आधे घंटे का बुलेटिन यदि हम सिर्फ फ्लैगशिप प्रोग्राम से ही भर दें, तो कितने दिन कोई श्रोता आप, आपसे जुड़ा रहेगा।
और जीएसटी अभिसूचना महानिदेशालय की लखनऊ यूनिट की टीम ने कानपुर में 60 करोड़ रुपए की जीएसटी चोरी का बड़ा खुलासा किया है। टीम ने फर्जी बिल वाउचर बनाकर जीएसटी चोरी करने वाले कानपुर के दो व्यापारियों मनोज कुमार जैन और चंद्र प्रकाश तायल को गिरफ्तार किया है। दोनों आरोपियों ने बोगस कंपनियों के माध्यम से जीएसटी की बड़ी चोरी की है। व्यापारी के यहां बड़ी मात्रा में अलग अलग फर्मों के फर्जी बिल मिले हैं। दोनों व्यापारियों ने एक साल में करीब 400 करोड़ रुपए के फर्जी चालान जारी कर 60 करोड़ रुपए की जीएसटी टैक्स की चोरी की है। दोनों व्यापारियों को न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है।
और जनसंघ के संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की आज जयंती है। इस मौके पर संसद भवन में सेंट्रल हॉल में उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत मंत्रिमंडल के सदस्यों ने उन्हें याद किया। और वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को याद करते हुए उन्हें एक शिक्षाविद, बेहतरीन शासक और एक ऐसी महान शख्सियत बताया कि जिसने देश की आजादी के लिए महत्वपूर्ण योगदान दिया। उन्होंने डॉक्टर मुखर्जी को नमन करते हुए एक वीडियो भी साझा किया है।
देश के महान सपूत डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का जीवन विद्या, वित्त और विकास, इन तीन मूलभूत चिंतन से जुड़ी धाराओं का संगम था। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी कहा करते थे, कोई भी राष्ट्र सिर्फ अपनी ऊर्जा से ही सुरक्षित रह सकता है। उनका भरोसा था देश के साधनों पर, संसाधनों पर, देश के प्रतिभाशाली लोगों पर। स्वतंत्रता के बाद देश को हताशा से, निराशा से निकालने का उनका विजन आज भी करोड़ों लोगों को प्रेरणा दे रहा है। शिक्षा से जुड़े क्षेत्र के लिए, महिला सशक्तिकरण के लिए, देश की परमाणु नीति को दिशा देने के लिए उन्होंने जो कार्य किया, जो विचार रखे, वो उस दौर की सोच से भी बहुत आगे के थे। देश के विकास में जन भागीदारी का महत्व समझते हुए उन्होंने जो रास्ते सुझाए, वो आज भी उतने ही महत्वपूर्ण है। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण बात थी, वह थी भारत की अखंडता और एकता। और इसी के लिए बावन साल की कम उम्र में ही उन्होंने अपनी जान भी गंवानी पड़ी। आइए हम हमेशा डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के एकता के संदेश को याद रखें, सद्भाव और भाईचारे की भावना के साथ भारत की प्रगति के लिए जी जान से जुटे रहें।
और वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि महान शिक्षाविद भारतीय जनसंघ के संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की जयंती के मौके पर आज देश उन्हें याद कर रहा है। इस मौके पर आज लखनऊ के सिविल अस्पताल में उनकी प्रतिमा पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पुष्पार्चन कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। कार्यक्रम के बाद सरकार के प्रवक्ता सिद्धार्थनाथ सिंह ने पत्रकारों से कहा कि श्यामा प्रसाद ने देश को एक सूत्र में पिरोने का काम किया है।
मुख्यमंत्री जी स्वयं आए हैं सिविल अस्पताल के अंदर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के प्रतिमा पे माल्यार्पण किया है और आशीर्वाद लिया है कि उन्होंने जो देश को एक सूत्र से बांधने का जो निर्णय लिया था और जिसके लिए उन्होंने अपनी जान भी गंवाई। और मैं इतना ही कह सकता हूं कि आज के दिन जिस प्रकार से मोदी जी ने जो निर्णय लिया है और वहां पर जो सरकार से समझौता तोड़ा है पीडीपी के साथ, आज वही उस सिद्धांत का है जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने दिए हैं और उसको लेते हुए हम लोग जम्मू कश्मीर जो भारत का एक अंग है उसको और मजबूत कर रहे हैं।
आज स्वतंत्रता सेनानी और पूर्व केंद्रीय मंत्री बाबू जगजीवन राम की पुण्यतिथि है। नई दिल्ली में उनके समाधि समता स्थल पर उनकी बेटी और लोकसभा की पूर्व अध्यक्ष मीरा कुमार ने श्रद्धा सुमन अर्पित किए। इसके अलावा केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री थावरचंद गहलोत ने समता स्थल जाकर बाबू जगजीवन को श्रद्धा सुमन अर्पित किए। लखनऊ विश्वविद्यालय में बुधवार को हुई अराजकता पर हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने स्वतः संज्ञान लेते हुए कड़ा रुख दिखाया है। अदालत ने डीजीपी, कुलपति, प्रॉक्टर, रजिस्ट्रार और एसएसपी को आज तलब किया। पुलिस प्रमुख ने आला अधिकारियों के साथ बैठक कर घटना की जानकारी ली। घटना में लापरवाही बरतने वाले क्षेत्राधिकारी महानगर अनुराग सिंह को गैर जनपद स्थानित कर दिया गया है। वहीं विश्वविद्यालय की चौकी प्रभारी पंकज मिश्रा को निलंबित कर दिया गया है। पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए दो उपद्रवी छात्रों को गिरफ्तार कर लिया है। मामले की जांच डीजी ने आईजी रेंज सुधीर पांडे को सौंप दी है।
देखिए, सीसीटीवी कैमरे विश्वविद्यालय में हर किनारे लगे हुए हैं, उनसे फोटो निकाल करके इनको पहचान करने का प्रयास पूरा किया गया, लेकिन इसमें एक भी विद्यार्थी नहीं है, विश्वविद्यालय का छात्र नहीं है, क्योंकि वो स्वयं को समाजवादी युवजन सभा का नेता बता रहे थे कि उसके नेता हैं, वो सब खुद बता रहे थे इस बात को। और ऐसे चार लोगों की पहचान की गई है, जिनमें आकाश लालाकर हैं एक, दूसरे विनय यादव हैं, तीसरा हिमांशु हैं और चौथे आशीष मिश्रा हैं, जिनकी पहचान की गई है। इनके अतिरिक्त लगभग 20-25 लोग और थे जिनकी पहचान हम नहीं कर पाए, लेकिन उनकी फोटो आइडेंटिफाई करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं।
पुलिस में कुछ कार्रवाई कर रहे हैं इसको लेकर आप लोग?
नहीं, पुलिस को हम एफआईआर दे रहे हैं, नियमों के हिसाब से जो एफआईआर बनती है वो पुलिस को दी जा रही है।
से तो उसके बाद भी पुलिस नहीं पाई।
ये लगातार तीन दिन से इस तरह की चीजों की आशंका व्यक्त की जा रही थी, सूचना दी जा रही थी, लेकिन प्रशासन की लापरवाही है, घोर लापरवाही है।
नहीं, ठीक है, उनकी मांगे हैं, जो भी है कार्रवाई उच्च अधिकारी द्वारा उसमें की जाएगी। बाकी इसमें हमको तो नहीं दिख रहा पुलिस की कोई पुलिस पर्याप्त मात्रा में थी, प्रयास भी किया पुलिस ने, मौके से दौड़ा के पकड़ा भी दो लोगों को, तीन लोग को हमने गिरफ्तार किया है, दो लोग जो घटना स्थल से ही पकड़े गए थे। उसके बाद जो इनका मेन आशीष बॉक्सर था उसकी गिरफ्तारी हुई है और जो लोग धरने पर बैठे हुए थे उनको हमने यहाँ से हटाया है, उनको करीब उनको एक सौ इक्यावन करके पर्सनल बॉन्ड में छुड़ा दिया।
अलीगढ़ स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत 4 जनवरी से 10 मार्च 2018 तक 3 लाख से 10 लाख की आबादी वाले शहरों में नवोत्थान एवं सर्वोत्तम अभ्यास में सर्वश्रेष्ठ शहर के रूप में चयनित किया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अलीगढ़ के महापौर, मंडलायुक्त, जिलाधिकारी, नगर आयुक्त के प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया है। अलीगढ़ के शहरवासी नगर की साफ सफाई से प्रसन्न है और आने वाले समय में इस पुरस्कार के बाद अच्छा करने का प्रयास करेंगे।
लगातार दो दिन, एक जुलाई को और फिर दो जुलाई को शहर, एक जुलाई में ग्रामीण की और दो दो हजार में शहरी क्षेत्रों की समीक्षा माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा की गई थी। और ग्रामीण क्षेत्र में जो शौचालय बन रहे हैं उसमें एक अक्टूबर तक, एक अक्टूबर 2018 तक सारे प्रदेश को ओडीएफ करने की रणनीति पर चर्चा की गई और उनका जोर इसी बात पे है कि सारे शौचालय बनाए जाएं, बना करके एक, एक अप्रैल, एक, एक, एक अक्टूबर के पहले, दो अक्टूबर से पहले हम ओडीएफ घोषित कर दें। तो 30 सितंबर तक का समय हम लोगों के पास है और उसमें सारे शौचालयों का निर्माण भी होना है और जिलों को ओडीएफ घोषित करना पूरे जिले को।
उसमें पूरे अलीगढ़ का सम्मान हुआ और अलीगढ़ की इज्जत बढ़ी इसमें और अलीगढ़ के लोगों ने साथ दिया। हमारा एडमिनिस्ट्रेशन, पुराने नगर आयुक्त और मौजूदा नगर आयुक्त और कमिश्नर सब मौजूद थे, उनकी सबकी हमारी मेहनत का नतीजा। टीम वर्क था, एक टीम वर्क ने काम किया, किसी एक को नहीं, और ये बहुत अच्छी बात है, सराहा गया। मुख्यमंत्री ने तारीफ की, मिनिस्टर ने तारीफ की।
गोंडा में रुपए कार्ड के माध्यम से किसानों को केसीसी व बैंक से पैसा निकालने के लिए अब बैंकों के चक्कर नहीं लगाने होंगे। रुपए कार्ड के माध्यम से ये किसान जरूरत के अनुसार पैसा निकाल लेंगे और कृषि के बीज और उर्वरक को समय से खरीद सकेंगे। केसीसी कार्ड उन किसानों को भी दिया जा रहा है जिनके पास किसान क्रेडिट कार्ड नहीं है। जनपद के सारे किसानों को रुपए कार्ड वितरित किया जाना है। जिला कृषि अधिकारी ने बताया कि जनपद के नब्बे हजार किसानों को ये कार्ड उपलब्ध कराए जाएंगे। और संगम नगरी इलाहाबाद में कुंभ मेले में सुरक्षा के लिए पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं। अभी तक ड्रोन कैमरे से सिर्फ फिल्म और फोटो बनाई जाती थी, और लेकिन अब ड्रोन कैमरे से द्वारा स्नानार्थियों की सुरक्षा की जाएगी। कुंभ मेले में दूर दराज से आने वाले श्रद्धालुओं की सुरक्षा के मद्देनजर पुलिस लाइन में एसएसपी नितिन तिवारी, मेला डीआईजी केपी सिंह की मौजूदगी में ड्रोन का परीक्षण किया गया, जिसमें ड्रोन के जरिए डूबते हुए श्रद्धालुओं को लाउड स्पीकर के द्वारा ड्रोन के तहत दिशा निर्देश दिया जाएगा। साथ ही लोकेशन पर ड्रोन की सहायता से पहुंचा जा सकेगी।
अभी हम लोगों ने इसका पहला ट्रायल किया है, जिसने ट्यूब को, लाइफ सेविंग ट्यूब को ले जाके ऊपर गया और वहाँ से उसने थ्रो किया कि अगर कोई डूबता हुआ आदमी उसे पकड़ ले तो कुछ देर के लिए वो फ्लोट कर सकता है और उसका जीवन बच सकता है। साथ ही साथ इन्होंने रस्सी को दूसरे कोने पर डाला क्योंकि अगर वो रस्सी जो किनारे आदमी बैठा है वो उस रस्सी को पकड़ करके डूबते हुए आदमी को ट्यूब के सहारे खींच सकता है।
को किस तरह से एक साथ जोड़ा जा सकता है और इसी तकनीक के माध्यम से हमें जैसे हर साल एक कुंभ जो आते आ रहे हैं, हर साल बेहतर कुंभ आ रहा है क्योंकि उसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा तकनीक लगा रहे हैं। इस बार आप जो हम लोग तकनीक लगा रहे हैं कुंभ में, वो दुनिया में पहली बार लगाई जा रही है। इससे पहले कि इस तरह की तकनीक नहीं होगी जिससे कि लाइफ सेविंग, लोगों की जान बचाई जा सकती है, भगदड़ नहीं होगी, कोई भी तरह का हादसा नहीं होगा। इस तरह की चीज़ों को बचाने का तरीका तकनीक के माध्यम से कर रहे हैं लोग।
और अब मौसम समाचार। मौसम विभाग लखनऊ के अनुसार आज बलिया, मऊ, गाजीपुर, देवरिया और उनके आसपास के इलाकों में बारिश होने की संभावना व्यक्त की है। प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आज का अधिकतम तापमान अड़तीस दशमलव सात, कानपुर का उनतालीस दशमलव आठ डिग्री, इलाहाबाद का इकतालीस, गोरखपुर का पैंतीस दशमलव दो डिग्री, वाराणसी अड़तीस दशमलव चार और आगरा उनतालीस दशमलव सात, बरेली सैंतीस और झांसी सैंतीस दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस रहा। और अंत में प्रमुख समाचार एक बार फिर। भूटान के प्रधानमंत्री ने नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से की मुलाकात। दोनों देशों ने राजनयिक संबंधों की स्थापना के स्वर्ण जयंती वर्ष में आपसी संबंधों को नई ऊंचाई देने के लिए किया विचार विमर्श। और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रदेश में लगाए जाएँगे 9 करोड़ पौधे। बाराबंकी में वन महोत्सव के दौरान लोगों को पर्यावरण संरक्षण के लिए आगे आने का किया गया आह्वान। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने किसान की आय गुनी, आय दोगुनी करने के लिए सरकार द्वारा व्यक्त किए गए दृढ़ संकल्प की की सराहना। कहा, केंद्र सरकार के फैसले से किसानों की स्थिति होगी मजबूत। गुणवत्ता परक छायांकन, विश्वसनीयता और तथ्यात्मक समाचारों पर दिया जाएगा जोर। दूरदर्शन समाचार द्वारा आयोजित की गई कार्यशाला, जनता के लिए चलाए जा रहे कार्यक्रमों को प्रमुखता से दिखाने का निर्णय। और इसी के साथ समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।